जय श्री कृष्णा। हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम एकादशी व्रत के लिए काफ़ी सॉफ्ट और टेस्टी फलाहारी वड़ा बनाना सीखेंगे। इसे बनाने की विधि काफ़ी सरल है, तो वीडियो को एंड तक अवश्य देखें। सबसे पहले मैंने 300 ग्राम उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को उबालने के बाद वो रूम टेम्परेचर पर ठंडे हो जाए, उसके बाद ही उसे छीले और कद्दूकस करें ताकि वो बिल्कुल भी चिपचिपे ना पड़े। आलू को बड़े छेद वाले ग्रेटर की मदद से कद्दूकस करेंगे। आलू की जगह पर आप उबले हुए कच्चे केले, शक्करकंद या जिमीकंद का भी उपयोग कर सकते हैं। उसमें आधा कप भिगोए हुए साबूदाना ऐड करेंगे। साबूदाना को मैंने तीन से चार घंटे पहले पानी में भिगो कर रखा था ताकि वो फूल गए हैं। और मसाले में आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और वड़ा को क्रंची बनाने के लिए दो टेबलस्पून दरदरी कूटी हुई मूंगफली ऐड करेंगे। उसके साथ हम एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। स्वादानुसार सेंधा नमक, खटास के लिए आधा चम्मच आमचूर पाउडर और दो से तीन टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करके चम्मच की मदद से सभी Ingredients को अच्छे से मिक्स करेंगे। आमचूर पाउडर की जगह पर आप नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। फिर हम उसमें बाइंडिंग के लिए आधा कप सिंगाड़े का आटा ऐड करेंगे और उसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। सिंगाड़े के आटे की जगह पर आप राजगिरा के आटे का भी उपयोग कर सकते हैं। आलू में जितना मॉइस्चर हो उसके हिसाब से आप सिंगाड़े का आटा थोड़ा कम या ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, यानी कि जो मिश्रण बने वो नरम नहीं रहना चाहिए। हम जैसे पराठे का आटा बनाते हैं उससे थोड़ा सख्त होना चाहिए। हाथ की मदद से हल्के हाथों से गूंद कर सब कुछ अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके अलावा भी और भी कई सारी falahari recipe आप चैनल में वीडियो सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। मिश्रण बनाने के बाद उसके ऊपर हम थोड़ा तेल लगाकर उसे थोड़ा सॉफ्ट करेंगे। इसे ढककर ना रखें क्योंकि हमने मसाले ऐड किए हैं तो वो ज़्यादा नरम हो जाएगा। अब ऑडी इको बैग पेपर के ऊपर हम मिश्रण के इस तरह के गोले बनाकर थोड़े-थोड़े डिस्टेंस पर रखेंगे और आधा पेपर उसके ऊपर ढककर किसी भी कटोरी की मदद से हल्के हाथों से हम उसे प्रेस करेंगे ताकि वड़े हम हाथ से बनाने की आवश्यकता ना रहे और कुछ ही मिनटों में आप बहुत सारे वड़े बना सकते हैं। वड़े को ज़्यादा पतले ना रखें, इस तरह के मीडियम थिक रखें। वड़े को तलने के लिए कढ़ाई में मैंने आवश्यकता के अनुसार मूंगफली का तेल गरम करने के लिए रखा है। उसकी जगह पर आप देसी घी या सनफ्लावर ऑयल का भी उपयोग कर सकते हैं।
मीडियम टू हाई फ्लेम पर कढ़ाई में समा सके उतने वड़ों को हम उसमें डीप फ्राई करेंगे। नीचे की साइड से थोड़े सुनहरे हो जाए, फिर जारा की मदद से हम उसे पलटते जाएंगे और दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो तब तक हम उसे तलेंगे। ये वड़ा बनाते वक्त हमने आलू और सिंगाड़े के आटे का उपयोग किया है, जिसके कारण ये काफ़ी सॉफ्ट और टेस्टी तैयार हो गए। घर में बड़े बुज़ुर्ग हो तो वो ज़्यादा साबूदाना ऐड किए हुए वड़े जो बहुत कड़क और क्रिस्पी होते हैं वो नहीं खा पाते। तो इस तरह से आप साबूदाना का उपयोग कम करोगे और आलू का उपयोग ज़्यादा मात्रा में करोगे तो वड़े सॉफ्ट तैयार होते हैं। गर्मा गर्म फलाहारी वड़ा को हम ग्रीन चटनी और दही के साथ सर्व करेंगे। तो आप भी ये रेसिपी व्रत के दिन घर पर ज़रूर बनाएं। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching this video.